तो आपने देखना है कि कौन सा इसमें ओड है कौन सा भी नहीं है उस पर आपको सर्कल बनाना ठीक है बेटा ओके तो यह देखलो यह कौन सा अलफबेट है यह भी है यह वहला भी नहीं है यह कौन सा अलफबेट है तो यह हो गया और अलफबेट ठीक है अब नेक्स्ट अम देखेंगे यह कौन सा अलफबेट है एफ उसके बाद क्या यह मैच हो रहा है F से नहीं फिर यह क्या है यह कौन से अल्फबेट है यह C तो यह हो गया और अल्फबेट तो इसको सर्कल बनाएंगे ठीक है जो मैच नहीं होता है वो और होता है ठीक है यह अच्छ है और यह क्या यह अच्छ है नहीं है तो इसको हम लोग circle बनाएंगे ठीक है this is odd alphabet j okay now देगो यह m है यह भी m है और यह भी m है और next है कौन सा यह m है no यह m नहीं है तो इसको हम लोग circle बनाएंगे क्योंकि यह odd है यह q है q for queen ओके this is s, this is s यह s है और यह क्या s है नहीं तो यह क्या है और अल्फबेट एफ और एपल यह एस नहीं है तो सरकल बनाएंगे ठीक है ओके नाव अब करेंगे मैच नेक्स्ट मैच आपने किया था अभी तो अब देखो कैसे मों करेंगे पहले आपने रिक्टनाईज करना एच है एच से क्या होता है बेटा कौन सा पिक् पर तो जब आपको एच फॉर हैट मिल जाएगा तो क्या करेंगे हम लों हैच को हैट से मैच करना है ठीक है इसको लेके आना है हैट के पास अब यह है के फांस अलफबेट है के के फॉर क्या होता है अब आपने देखना के से अपने क्या लान किया था के फॉर काइट लान क तो आपको मिल जाता है फिर आप एन को कहां लेके जाओगे नेल के पास ओके नाओ नेक्स्ट ये कौन सा अलफबेट है पी फोर आपने क्या लन किया था पैंसिल तो आपने देखना पैंसिल कहा है फिर उसको पैंसिल से मैच कर देना है ठीक है नेक्स्ट अलफबेट इस ई ई फोर क्या होता पैटा आपने क्या लन किया था एग तो ई को एग के पास लेके जाना है एक से मैच करना है ठीक है अब आपने एक बार देखना है अब कुछ बुरह है तो नहीं गया K for kite N for nail P for pencil और E for egg ओके तो अपने सारा कर लिया match very good thank you God bless you bye